आपका पहला सवाल है, भारत किस देश के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है? आपका ऑप्शन है A Sri Lanka, B Pakistan, C Bangladesh, D Arab. दोस्तों इसका सही जवाब है सी बांग्लादेश। आपका अगला सवाल है, प्याज में खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है? आपका ऑप्शन है ए जड़, बी पत्ता, सी तना, डी पुष्प। दोस्तों इसका सही जवाब है सी तना। आपका अगला सवाल है, प्रथम विश्व युद्ध कितने वर्षों तक चला था? आपका ऑप्शन है ए नौ वर्षों तक, बी आठ वर्षों तक, सी छह वर्षों तक, डी चार वर्षों तक। दोस्तों इसका सही जवाब है डी चार वर्षों तक। आपका अगला सवाल है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? आपका ऑप्शन है ए चौबीस मिनट, बी बीस मिनट, सी आठ मिनट, डी पंद्रह मिनट। दोस्तों इसका सही जवाब है सी आठ मिनट। आपका अगला सवाल है, कौन सा जानवर नाक से पानी पीता है? आपका ऑप्शन है ए शेर, बी घोड़ा, सी कंगारू, डी हाथी। दोस्तों इसका सही जवाब है डी हाथी। आपका अगला सवाल है, इनमें से कौन सी गैस का प्रयोग आग बुझाने में किया जाता है? आपका ऑप्शन है A carbon dioxide, B carbon monoxide, C nitrogen oxide, D hydrogen oxide. दोस्तों इसका सही जवाब है ए कार्बन डाइऑक्साइड। दोस्तों अगर आप gk पढ़ना पसंद करते हैं तो प्लीज़ रोजाना एक नया वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ में घंटी को भी दबा दें, जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। आपका अगला सवाल है, किस जानवर के जीभ में कांटे होते हैं? आपका ऑप्शन है ए हाथी, बी भालू, सी जिराफ, डी कंगारू। दोस्तों इसका सही जवाब है बी भालू। आपका अगला सवाल है, आम के अंदर कितना प्रतिशत पानी होता है? आपका ऑप्शन है ए पचास प्रतिशत, बी तिरासी प्रतिशत, सी सत्तर प्रतिशत, डी नब्बे प्रतिशत। दोस्तों इसका सही जवाब है बी तिरासी प्रतिशत। आपका अगला सवाल है, भारत में सबसे ज्यादा कौन सा फल खाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए अनार, बी आम, सी केला, डी अमरूद। दोस्तों इसका सही जवाब है सी केला। आपका अगला सवाल है, कौन सा फूल छत्तीस साल में एक बार खिलता है? आपका ऑप्शन है ए सदाबहार, बी नीलकुरिंजी, सी नागपुष्प, डी इनमें से कोई नहीं।
दोस्तों, इसका सही जवाब है सी नागपुष्प। आपका अगला सवाल है, भारत की कुल जनसंख्या कितनी है? आपका ऑप्शन है ए 160 करोड़, बी एक करोड़, सी 155 करोड़, डी 100 करोड़। दोस्तों, इसका सही जवाब है बी एक करोड़। दोस्तों, अगर आप gk पढ़ना पसंद करते हैं तो प्लीज़ रोजाना एक नया वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ में घंटी को भी दबा दें, जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। आपका अगला सवाल है, भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा बारिश होती है? आपका ऑप्शन है A Bihar, B Meghalaya, C Assam, D Punjab. दोस्तों, इसका सही जवाब है बी मेघालय। आपका अगला सवाल है, गरीबों की बकरी किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए जिराफ को, बी हाथी को, सी गाय को, डी कंगारू को। दोस्तों, इसका सही जवाब है सी गाय को। आपका अगला सवाल है, किस फल में कभी कीड़े नहीं पड़ते हैं? आपका ऑप्शन है ए पपीते के फल में, बी आम के फल में, सी केले के फल में, डी नारियल के फल में। दोस्तों, आप लोग इस सवाल का जवाब नीचे कमेंट में बताएं। आपका अगला सवाल है, ऐसी कौन सी फिश है जिसके होंठ और दांत इंसान की तरह होते हैं? आपका ऑप्शन है A stone fish, B jelly fish, C flying fish, D tiger fish. दोस्तों, इसका सही जवाब है डी टाइगर फिश। आपका अगला सवाल है, ऐसा कौन सा देश है जहां दो राष्ट्रपति होते हैं? आपका ऑप्शन है ए पाकिस्तान देश में, बी सन मैरिनो देश में, सी भारत देश में, डी जापान देश में। दोस्तों, इसका सही जवाब है बी सन मैरिनो देश में। आपका अगला सवाल है, नेपाल की राजधानी का क्या नाम है? आपका ऑप्शन है A Bhopal, B Kathmandu, C Rome, D Italy. दोस्तों, इसका सही जवाब है बी काठमांडू। आपका अगला सवाल है, भारत के किस नदी में हीरा पाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए गंगोत्री नदी में, बी गंगा नदी में, सी यमुना नदी में, डी कृष्णा नदी में। दोस्तों, इसका सही जवाब है डी कृष्णा नदी में। दोस्तों, अगर आप gk पढ़ना पसंद करते हैं तो प्लीज़ रोजाना एक नया वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ में घंटी को भी दबा दें, जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। आपका अगला सवाल है, पूरी दुनिया में कुल कितने देश हैं? आपका ऑप्शन है ए एक सौ पंचानवे देश, बी दो सौ चार देश, सी एक सौ सत्तर देश, डी एक सौ अस्सी देश।
दोस्तों, इसका सही जवाब है ए एक सौ पंचानवे देश। आपका अगला सवाल है, सबसे सस्ती बिजली किस देश में है? आपका ऑप्शन है ए भारत देश में, बी श्रीलंका देश में, सी कतर देश में, डी चीन देश में। दोस्तों, इसका सही जवाब है सी कतर देश में। आपका अगला सवाल है, राष्ट्रीय युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए 20 नवंबर को, बी 15 अप्रैल को, सी 5 दिसंबर को, डी 12 जनवरी को। दोस्तों, इसका सही जवाब है डी 12 जनवरी को। आपका अगला सवाल है, गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? आपका ऑप्शन है A helium gas, B oxygen gas, C nitrogen gas, D hydrogen gas. दोस्तों, इसका सही जवाब है ए हीलियम गैस। आपका अगला सवाल है, ज़्यादा तेल खाने से इंसान को कौन सी बीमारी हो सकती है? दोस्तों, इसका सही जवाब है बाल झड़ते हैं। पाकिस्तान के लोग किस देश में नहीं जा सकते हैं? आपका ऑप्शन है ए इजराइल देश में, बी जापान देश में, सी अमेरिका देश में, डी भारत देश में। दोस्तों, इसका सही जवाब है ए इजराइल देश में। आपका अगला सवाल है, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? आपका ऑप्शन है A Rahul, B Ram, C Siddharth, D Shyam. दोस्तों, इसका सही जवाब है सी सिद्धार्थ। आपका अगला सवाल है, टमाटर का सबसे ज्यादा उत्पादन किस देश में होता है? आपका ऑप्शन है ए नॉर्वे देश में, बी भारत देश में, सी घना देश में, डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, इसका सही जवाब है बी भारत देश में। आपका अगला सवाल है, मिट्टी का देश किसको कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए भारत को, बी ईरान को, सी इराक को, डी पाकिस्तान को। दोस्तों, इसका सही जवाब है ए भारत को। आपका अगला सवाल है, भारत में सबसे अधिक चाय कहाँ उत्पादन होती है? आपका ऑप्शन है ए केरल में, बी असम में, सी उड़ीसा में, डी महाराष्ट्र में। दोस्तों, इसका सही जवाब है बी असम में। आपका अगला सवाल है, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है। आपका ऑप्शन है ए पृथ्वी, बी तिथि, सी राशि, डी उपयुक्त सभी। दोस्तों, इसका सही जवाब है डी उपयुक्त सभी। आपका अगला सवाल है, किस देश में सबसे पहले सूरज डूब जाता है? आपका ऑप्शन है ए रूस देश में, बी भारत देश में, सी चीन देश में, डी न्यूजीलैंड देश में।
दोस्तों, इसका सही जवाब है डी न्यूजीलैंड देश में। आपका अगला सवाल है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? आपका ऑप्शन है ए सन 1918 में, बी सन 1919 में, सी सन 1920 में, डी सन 1921 में। दोस्तों, इसका सही जवाब है बी सन 1919 में। आपका अगला सवाल है, क्रिकेट खेल का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए भारत को, बी पाकिस्तान को, सी बांग्लादेश को, डी इंग्लैंड को। दोस्तों, इसका सही जवाब है डी इंग्लैंड को। आपका अगला सवाल है, मंदिरों एवं घाटों का नगर किसे कहते हैं? आपका ऑप्शन है ए प्रयागराज को, बी गाजीपुर को, सी वाराणसी को, डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, इसका सही जवाब है सी वाराणसी को। आपका अगला सवाल है, अमेरिका में आधार कार्ड को क्या कहा जाता है? आपका ऑप्शन है A white card, B green card, C Lal card, D काला कार्ड। दोस्तों, इसका सही जवाब है बी ग्रीन कार्ड। आपका अगला सवाल है, किस देश के नोट पर गणेश जी की फोटो है? आपका ऑप्शन है ए जापान देश के, बी भारत देश के, सी इंडोनेशिया देश के, डी श्रीलंका देश के। दोस्तों, इसका सही जवाब है सी इंडोनेशिया देश के। आपका अगला सवाल है, कौन सा जानवर भोजन करते समय आंसू बहाता है? आपका ऑप्शन है ए शेर, बी घोड़ा, सी हाथी, डी मगरमच्छ। दोस्तों, इसका सही जवाब है डी मगरमच्छ। आपका अगला सवाल है, भारत का सबसे अमीर राज्य कौन सा है? आपका ऑप्शन है A Punjab, B Haryana, C Maharashtra, D Uttar Pradesh. दोस्तों, इसका सही जवाब है सी महाराष्ट्र। आपका अगला सवाल है, पेठा नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? आपका ऑप्शन है ए लखनऊ को, बी आगरा को, सी मथुरा को, डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, इसका सही जवाब है बी आगरा को। आपका अगला सवाल है, मिट्टी का माथो मुहावरे का अर्थ है। आपका ऑप्शन है ए पूज्य, बी कृषक, सी महामूर्ख, डी मूर्ति। दोस्तों, इसका सही जवाब है सी महामूर्ख। दोस्तों, अगर आप gk पढ़ना पसंद करते हैं तो प्लीज़ रोज़ाना एक नया वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और साथ में घंटी को भी दबा दें, जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। आपका अगला सवाल है, कलम का बहुवचन है। आपका ऑप्शन है ए कलमा, बी कलमारी, सी कलमे, डी कलमिया।
दोस्तों, इसका सही जवाब है सी कल में। आपका अगला सवाल है, भारत के किस राज्य में रावण का मंदिर है? आपका ऑप्शन है A Rajasthan, B Mumbai, C Madhya Pradesh, D Uttar Pradesh. दोस्तों, इसका सही जवाब है ए राजस्थान। आपका अगला सवाल है, वीवो किस देश की कंपनी है? आपका ऑप्शन है ए जापान देश की, बी चीन देश की, सी रूस देश की, डी अमेरिका देश की। दोस्तों, इसका सही जवाब है बी चीन देश की। आपका अगला सवाल है, जंगली मुर्गा किस देश का राष्ट्रीय पक्षी है? आपका ऑप्शन है ए श्रीलंका का, बी भारत का, सी पाकिस्तान का, डी नेपाल का। दोस्तों, इसका सही जवाब है ए श्रीलंका का। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगले वीडियो में।